जिले में मानसून ने जोर पकड़ लिया है। मूसलाधार बारिश से नदी नाले उफान पर हैं। मानसून में बदरा जमकर बरसी, जो कि सोमवार की सुबह भी अनवरत जारी थी, जिससे कि जनजीवन पूरी तरह से अस्त-व्यस्त हो गया। वहीं बारिश की पहली मानसून की झमाझम बारिश ने बिजली व्यवस्था को तहस-नहस कर दिया। हालात यह रही कि बारिश के साथ तेज हवा भी चली, जिसके चलते जिला मुख्यालय सहित ग्रामीण क्षेत्रों में रात भर बिजली बंद रही। जिला मुख्यालय के कई वार्डों में रविवार रात भर बंद हुई बिजली की आपूर्ति बहाल दूसरे दिन सोमवार की सुबह हो पाई। वहीं ग्रामीण क्षेत्रों में अभी भी विद्युत व्यवस्था को लेकर सुधार कार्य जारी है। उल्लेखनीय है कि इस बारिश में अब खेती-किसानी कार्यों में तेजी आएगी। किसानों ने बारिश पूर्व खेती की जोताई कार्य पूरी कर ली थी। इसके बाद ही किसानी कार्य भी तेजी पकड़ लेगी। मिली जानकारी के मुताबिक गरियाबंद जिले में चालू मानसून सत्र में गत एक जून से 22 जून 2020 तक औसत वर्षा 205.1 मिलीमीटर दर्ज की गई है। भू अभिलेख शाखा गरियाबंद से प्राप्त जानकारी के अनुसार 22 जून तक की स्थिति में सर्वाधिक औसत वर्षा छुरा तहसील में दो सौ बावन दशमलव एक मिलीमीटर दर्ज की गई। इसी प्रकार मैनपुर तहसील में दो सौ इकचालीस दशमलव छः मिलीमीटर, देवभोग तहसील में एक सौ बयानवे दशमलव एक मिलीमीटर और राजिम तहसील में एक सौ इक्यावन दशमलव चार मिलीमीटर वर्षा दर्ज की गई। मालूम हो कि 22 जून सोमवार को गरियाबंद तहसील में 130 मिलीमीटर, राजिम में उनसठ दशमलव छः मिलीमीटर, छुरिया में एक सौ इकहत्तर दशमलव दो मिलीमीटर, मैनपुर में एक सौ सोलह दशमलव चार मिलीमीटर और देवभोग तहसील में बहत्तर दशमलव पाँच मिलीमीटर वर्षा दर्ज की गई है। वहीं आज की औसत वर्षा एक सौ नौ दशमलव नौ मिलीमीटर रही। DNX TV के लिए गरियाबंद से राधेश्याम सोनवानी, रितेश यादव की रिपोर्ट।